नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, एक चम्मच दूध के साथ ये हर जगह कालापन पाँच मिनट में जड़ से ख़त्म कर देगा, ऐसा टॉपिक है। जी हाँ, हम अपने शरीर के जिन हिस्सों की सही से सफाई नहीं कर पाते हैं वो शरीर के बाकी त्वचा के मुकाबले थोड़े डार्क और काले नज़र आते हैं, जैसे कि अंडर आर्म, कोहनी और घुटने का कालापन जो देखने में काफ़ी अजीब लगता है। त्वचा का ऐसा कालापन हमारी पर्सनालिटी की सुंदरता को एकदम भद्दा कर देता है या भद्दा बना देता है। इसलिए आज हम आपको अपने इस वॉइस ओवर के माध्यम से अंडर आर्म, कोहनी और घुटने के कालेपन को कुछ ही समय में दूर करने का सबसे सरल और 100% कारगर नुस्खा बताएंगे, जिसके प्रयोग से आप इस कालेपन की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। आइए जानते हैं इस नुस्खे के बारे में। इसके लिए चाहिए होगा आपको बेसन। जी हाँ, पुराने ज़माने से ही बेसन का प्रयोग ayurvedic सौंदर्य प्रसाधन के रूप में किया जाता रहा है। कुहनी, अंडर आर्म अथवा घुटने का कालापन दूर करने में भी यह काफ़ी उपयोगी है। इसके लिए एक चम्मच बेसन में दो भाग नींबू का रस और शहद मिला करके अंडर आर्म, कुहनी, घुटने या अन्य हिस्से पर लगाकर और थोड़ी देर बाद हल्के गर्म पानी से इसको लेना है आपको। इसे लगाने से कालापन धीरे धीरे दूर हो जाता है। दूध और बेकिंग सोडा, खाने का सोडा जिसे बेकिंग सोडा के नाम से भी जाना जाता है, ये हमारी त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। यह अंगों का कालापन दूर करने में काफ़ी उपयोगी और कारगर साबित होता है। इसके लिए बेकिंग सोडा में दूध मिला करके कुहनी और घुटने इत्यादि पर लगाने से कालापन दूर हो जाता है। खीरा, ये खीरा न केवल हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करने में काम आता है, बल्कि इससे स्किन टोन को हल्का करने में भी मदद मिलती है। कुहनी और घुटने इत्यादि का कालापन दूर करने के लिए खीरे के छोटे छोटे स्लाइस करके उस स्थान पर रगड़ें। थोड़ी देर तक रगड़ने के बाद उसे 8 से 10 मिनट के लिए छोड़ दें। अब ठंडे पानी से धो लें। निश्चित ही कुछ दिनों के बाद आपको फ़र्क महसूस होने लगेगा। आप चाहें तो कद्दूकस किया हुआ आलू भी लगा सकते हैं। ये बेहद ही कारगर नुस्खे हैं जिसके सहारे आप अपनी स्किन को गोरा बना सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।